तुसी सुन रहे हो लियो तॉल्स्ताई दी कहाणी बुढ्डियां दी तीरत यात्रा अनुवादक ने अभ्यसिंगते अवास तुसी मान रहे हो सिम्रन अक्स्ती ए कहाणी लियो तॉल्स्ताई दे कहाणी संग्रय चम्बेदियां कलियां विच्चो लई गई है बुड्डे आंदी तीरत यात्रा र्यासत जमूद एक छोटे जे पेंड विच दो बुड्डे रेंदे सी एक दा नाम रामदास ते दुजे दा नाम सी शामदास एन दोहा ने किसे अपात काल्च सुख्या सीगे हर दवार विसाखी शनान करंगे पर कई विसाखियां गुजर गईयां दोहा ने अपना प्राण पूराई ना कीता शामदास पलालोक सी ओधे विच हुक्के तमाकू न स्वार यां श्राब बर्गी कोई यल्लत नई सी सारी ओमरोने किसे नू मंदा नी सी आख्या ओधा टबर चंगा वड़ा सी दोपुतर सी एक पोत्रा ते ओधा विव्या हो चुक्का सी शामदास रीर दा चंगा हाड काठ दा तगडा सी पामे बुड़ा हो चुक्का सी तावी प्राणे सम्यादी सत्या ओधे विच है सी अजे रामदास ना ग्रीब ना अमीर जवानी दे वेले ओने मेनत मजूरी करके कुझ कमाई किती सी पर हुणोहो बक्रियां पालन दा कम करदा सी ओधा एक पुत्तर नौकरी करणले पंजाब चाया होया सी ते दुज्जा कारवेच पिताजी दी मदद करदा सी रामदास नेक बंदा सी ते सदा संतोष्ट रैन वाला किसे किसे बेले ओश्राब भी पी लंदा सी ते नसवार दी आदतवियोनू है सी रागदा शकीन सी पर करबार साकंगा दे नालो दा सलूक बड़ा चंगा सी ओ सिरों गंजा सी दोहां बुढ्ड्यानू पावे सुखणा सुख्यां कई साल बीद गए सी पर ये वार्ता ओ समेदिया ज़ाद पंजाब विच रेल नई सी हुंदी ते लोक तीर था ते जान लगयां पैदल सफर करया करते सी रामदास ते शामदास दोहां दा ख्याल सी के हरद्वार दी आतरा ते छे मिनने जरूर लग जानगे ते शामदास ता जी नहीं से करदा केतने चरवास ते करों विचोड़ा पाया जावे उन्हों हमेशा कोई ना कोई जरूरी काम प्यार हन्दा एक काम मुक जाए दूज्या शुड़ू हो जान्दा पहला उन्हें पोत्रे दा व्या कीता फिर आखन लगगा मेरा छोटा पुत्र फोज विचोचुटी ले आवे तादी तीर थां ते जासकांगा जद पुत्र आगया उन्हें मकान उसार ना शुरू कर देता एक दिन शाम दास ते कर राम दास आया ते आखन लगगा दसो प्राजी हुन तीर थां ते कदो चलना शाम दास ने कई टू चरटा है आख्योस एक सार ठैर जा एत वारी मेरी फसल नी जंगी हुई नले मकान दि जे पुत्रां दे हवाले कर देयां ओब गार देनगे तैनू पता ना मेरे वड़े पुत्रनू को टकू पी लेन दी वाधी पैगई है मकान में हथी शिडू कीता है ते आप ही हथी मकाना चा ना मा एस सारी दलील दा राम दास ने है उत्तर देता ओ मित्तरार बुड़े हो चले यां मनावत पूरी कारोणी चाही दी है हुणते नैन प्रान चाल देने फिर पता नी की बने मकान नू तु मुंडयां दे हवाले करना आपे उसार लेंगे जद असी अखियां मेट लेयां ताद भी ते कामेना नहीं सामड़ा ना तु अपने पुतर नू सगु अपने ज सफाई पयां कार दियाना ते काममुकण चीनियां दा मेरी वड़ीनों कुझे स्यानी अ आंदिसी दिवाली बड़ि पली लोक है जड़ी आप आज़न दिय जी साडे मकान साफ करनधी उडी की कारदी रहे ते कदे ना सके सो हो सजना जे चलना है तो दिवाली तो दूजे द इंटो रुपईये शामदास आखन लगगा ओ मेरा बथेरा रुपईया मकान ते खर्चो जुकाजे तीरत यात्रा बास्ते वी कटो कट सौ दमडा ते चाई देना रामदास हस्या गल्ला ना प्या बढ़ा तैनु सौर पैदी की परवा तेरे कोल मेरे नालो दासे हिस्से शामदास हैरान होया वे बकरियां वेच पचल तायं गाते नहीं रामदास ने आख्या पश्धावा केड़ी गल्दा प्रा मैं कद नहीं पश्धावन लगगा सारी उमर मैं कद पश्धावा कीता ही नहीं जे कीता तै तो केवल आपने पापार Раз ुअत वत के भी बह बस्त कोई हो सक दिये पलां। शामदास फिर हैरान होया। एह ते ठीक है पर करकाट हमेनी सुट देना चाइदा। रामदास सोख्यां हो आखन लगा ते आत्मानु भेशक सुट चल दईये। देख। बैमितरा तू ते मैं कठे सुख्या सी। उन ते आर हो ते पारसिरों लाई अपां। लोजी अखीर फैसला हो गया ते दोमें बुड़े दिवाली तो दूजे दिन पिंडो तो रुपई। रामदास ने सत बक्रियां पड़े गुवांटी नू वेच के सत्तर रुपई ले ते बाकी ती रुपई करदे सारे आदमिया पासों हुझ हांज के कठे कीते। ओधी नू ते वाटी ने सारी पुंजी ओधे हवाले करदेती। शामदास ने तुरन लग्या अपने टबर न ने त्या दग। रामदास ने अपने टबर नू कोई एहोजी सिख्या ना दिती। उन्हे केवल अपनी वाटी नू इतना आख्या के गुवांटी नू जेडियां साथ बक्रियां देनियां ने ओ चंगियां चण के धितियां जान। बाकी गल्ला वास्ते उन्हें पुत्तर पई। रामदास तां पिंडो बाहर निकल दे सारतन दे पुल गयां ते रा विच किसे वेले गायतरी पड़दा, किसे वेले गीता, कोई ते आये जुबानी बोलदा ते रा जान्दे लोकानाल बड़े प्रेम करदा। ऐस परकार उन्हें एक आदमी बढ़न दे यतन बाकी इलतां तां उन्हें छाड़ी दितियां पर नसवार ना छड़ी गई। एदी चूंडी वियो चोरी छिपे पारी लेंदा सी। शांदास भी तुरे आते जानदा सी। पर मन दे उत्ते चिनता दे बदल सी। उन्हु कई गल्लां चेते आयां जेडियां अपने पुतर आनु आखणियां पो लग्या सी। उन्हु याद आया मुंडे आलुमा दा बीज एमें खराब कर देंगे। उदा ता जी करदा सी कुवारी मुड जावे। सारियां गल्लां समझा आवे पर शर्मों को शर्मी तुरे आग्या। दोमानु करों तुरें एक महिन्ना बीद ग ता कई कराविच तर मी हिंदुआने एनानु तीरत यात्री समझ गेवी आदर सेवा कीती। जद तुर्दे तुर्दे दुबाबे पांचे ता पाना करतार दा ओस साल इलाकेच काल प्या हुया सी। एना बुढ्ड्यानु कई पिंडाविच पुख रेना प्या। एक दिन दर्यास सातलोजतों पांच कु मीलूरे एक पिंड चो लंगे। शामदास तुर्दे नु तकड़ा सी। ते लम्मे लम्मे कदम रखदा मौच जार्या सी। पर रामदास कुझ ठाक ग्या सी। उधा जी करदा सी के पिंड विच्चों कुटकु पाणी पीलवे। शामदास ते छात दा खस्ता हाल सी। तो पदे विच्च पुन जे एक गब्राट लेट या प्यासी। रामदास ने दे पासो पाणी दा कुट मंगया पर जवान बचारा बेसुद होया प्या जाबता सी। उन्हें कोई विजवाब ना देता। रामदास ने सोचया जां ते ये जव बचेती। पान हुमां नाराज है। उन्हें अंदर होके फेर वाज मारी। शुप लेलों को राही नूएक पानी दा दे ओखा। एदा कोई वित्तर ना मिलेया। उन्हें फेर आख यह निरंकार्दे प्यारे हो पानी दा कुट प्या हो। जवाब ना आया। रामदास ने जनानी बैठी है जी दे सारे स्रीर पर एको कपड है ओदे पास एक माडा ते पीले मुँँ वाला छोटा जया मुंदा बैठ है एको खुंजे दे विचो बदभो आ रही है ते बदभो दे नाल सारा इकार पर याप है निजा आके वेख्यासू ओस पासे एक जवान जनानी बे सुददा मलमूत्र भी बिच्चे ही प्यासी ते बुड़ी माई पास आसांग नहीं सी के उन्हों साफ करे रामदास नों अंदर आंदे वेख के बुड़ी डर गई आखर लगी की लेन आया है है रभा एक कौन आगया है साड़ी पास ते कुझ भी नहीं रामदास आखर लगी साड़े कर पाणी नहीं तेल्यों आणवाला मनुख भी कोई नहीं ना कोई पांडा टिंडर है जा अपना रा फल्ल है रामदास ने आख्या तु साड़े विच्चों कोई भी ओस विमार पई बिबीदी सेवा करन जोगा नहीं माई आखर लगी नहीं मेरा पुत्र ब जाद उने दादी नू ओदेना गल्ला कर दे वेख्या तो उने माँ दी बां फड़के फेर आखना शुरू कर देता दादी रोटी दे दादी रोटी दे इतने नू बाहर प्यावया गबरेट वी अंदर आगया ओकांद दे आसरे हौले हौले आया ते बुहेचे डिग प्य उने फेर उठन दा यतन कीता ते अटक अटक के आखन लगा असी सारे बिमार हो गईया नाले पुख नाले बिमारी मुंदावी पुख नाल मर चले आया ये समाचार वेके रामदास ने अपने लाक नाल बननी हुई बुझ की उतार के खोली ओदे विचे चार रोटी यां सी एक कड के ओस आदमी नू धेन लगा पर ओस आदमी ने मुंदे वाल इशारा कीता रोटी वेक के एक होर खुंजे विचो एक कुडी सेमी होई निकलाई ते पावे रोटी चंगी वड़ी सी पर ओना दोहा पैन प्रावाने तुरंत मुका छड़ी बुड़ी माई पासों नानी उसे तरह बेसर्त पैसी रामदास बजार जाके कुझ चावल लून क्यों ले आया कुझ उस कुडी ने मदद कीती ते छेती चावल त्यार हो गए कुझ उस आदमी ने खादे कुझ बुड़ी माई ने मुंडे और कुडी ने चंगी तरह लक के तांबिया साफ कर छड जी दा सारे सी के ए टबर विचारा पहलाई गरीब सी जद काल पैगया तैना दा हाल होर पैडा हो गया गौंडियां पासों मांग तुङ के महीना कु गुजारा कीता फिर गौंडियां विचें भी कई आप उखे हो गए ते कई आँ द दिल पुखा हो गया ए आदमी चार्य पासियों करज़ई हो गया ते किसे गवांडी पासों आटा उदाहर लिया होया सी किसे पासों रुपए किसे पासों दाल चावल ए आदमी करों बाहर मजूरी करन वास्ते निकल या पर लोकां पास घान जोगा ने इसी यह मजूरा नों कित्तो देन एक दिन काम लब पैंदा ता छेदना में बीच जान दे। बुड़ी मां ते छोटी गुड़ी ने पिख्या मंगणी शुरू कर देती पर लोकां पास दान देन वास्ते फातू रोटी कित्थूं आवे। ऐस प्रकार तंगी देनाल दो महीने कटे। फेर बमारी कार करती। बुरा हाल बांक के दे हाडे। एक दिन कोई टुक मिल जावे ते तिन तिन दिन कडाके निबढ। तंगा के एस टबर ने का ते बिर्चां दे पत्ते घाने शुरू कीते। एदेनाल बमारी ते कमजोरी होर वाद गई। किसे चेनी ताकत ना रही कि अपने पैरां दे खड़ भी हो सके। उनादी दर्दनाग विथ्या सुनके रामदास ने शामदास नू मिल पैन दा ख्याल छाड़ देता। सारा दिन एसे टबर दी सेवाच लगा रिया। दूजे दिन भी उनादी मदद विच लगा रिया। बजारों कुझ आठा दाल आदक लहाया। बुड़ी म आई ते कुडी ने राल रुसोई त्यार कीती। रुसोई पकॉन वास्ते बर्तन कुझ ता ग्वांडियां पासो मंगे ते कुझ नमे मुल ले आंदे। कारवेच ता पन्नी पुगडी भी नई सी। एस तरां दूजा दिन भी बीत गया। तीसरे दिन एसकार दी काया दा फिर्दा सी। जद रामदास बैठा हुवे ता पाज के उधी चोली जा बड़े। उन तेन दिन भीत गये। ते रामदास ने सोचया मैं बठेरा समा इथे गवाँ छड़िया। उन छेती तुरना चाईदा है कि ते विसाखी तो पच्छड ना जामा। उने उन तुरन दा ख्याल कीता पर अगले दिन बसंत दा पुरव सी। उने सोचया चंगा जे पुरव दा दिन एना संग गुजारां। ओस दिन दो पैसे दा बसंती रंग ले आके सार्यां दे दुपटे रंगे ते सुजी के ओ मिठा आदक ले आके बसंती कडा बनाया। उस निरास्ता प जी देच मैं पहला वेख्या सी। ए सोच के उने पिंड देक जिमीदार पासों दो बैल पंजार पैनू मुल लेले। ते उ बैले इस कारवाले दे हवाले करके एक गउखरीदन दा विचार करन लगा। पर उनू रात नू सोच आई के राम दा सा एक कित्थे पसर के बैठ गया। तू ते पानी दा एक कोट मंगन आया सें। उने ना दी जमीन बीजन ते करदा सारा कामतन दा करन दी पांड नू खाम खाईं अपने सेर्थे चकन लगाएं। तू चंगी तीर्थ यात रह कीती। शाम दास चार दिना छे साठ को पैंडा कर गया हुएगा। तो दूजे पासे ख्याल ओंदा सी विसाखी ते हर द्वार दा इश्नान करना है। अखीरों ने फैसला कीता थोड़ी जी मदद होर करनी चाहिएं। उने बजार चो एक टोका, दातरी, एक होर समान खरीद के कुझ उस आदमी दे हवाले कीता ते उनू आखे उस किसे दा मुझ काई कठा करके फेर अपनी जो गेड़ें परी जमीन आनू छुडाल मी। ओस आदमी ने बड़ा शुकर करके बलदां दी जोडी ते होर समान रामदास पासों लेलिया। ते रामदास दूजे दिन सभेरे एनानू सुत्ते प्यां छोड अपनी गठडी मुड़े ते बन के तुर्पया। जादो गली चो लांग रिया सी। ओस ने अग्गे दो तीमी आनू तुरे जान्दे सुनेया। एक पई आख दी सी। नी बनती है। पताई ते नू। ओमनुख तानी ओई धेवतास मानू उत्रया होय है। उने पहला ता ओनानू पछाणिया इनी सी। ओ पा ने होर कई ही चीजां ख्रीदनिया ने चलनी किसे विले धर्शनी का रहा है। एक लना सुनके रामदास ता कलेजा जोर जोर दी तड़कन लगा। ते छेती छेती कदम पुटके ओ पिंडो बार हो गया। ते को कोह पारके मुड के पिछाना वेख्या। जद रामदास तिन को तुर गया। ता सूरज चड़ प्या सी। और सड़क दे एक पासे होके बैठ गया ते अपना बुचका खोलके उन्हें रुपई गिने। 100 रुपई करों लेकी तो रहा सी पर हुन केवल 11 रुपई बाकी सी। उन्हें सोचया 11 रुपईया नाल गंगाजी पांच नी सकत मुढ की ओना तैको पासे रिया। जी मैं मंग पिन के यात्रा करां तैक पाप है। मेरा मित्र शामदास उते पहुंच जाएगा। ते गंगा माई वीचे टुब्बी मेरे नाम दी दे ला देगा। मेरे पासो एस जनम छे सुखना पूरी हुंदी नी देस्थी। अच्छा मुर मुक्तला अपने आप बक्षे गाजी दी बक्षेश ते मेरे अगुण अणगें तने। ए सोच के रामदास उत्थिया ते पछान मुड़ पया। पर ओस पिंड विचो लंगण दी ओधी मर्जी उक्काई नही सी। ऐस वास्ते दो तिन कोहां दा वला पाके ओ फेर कर लें दा सी। जद रामदास वापसकार पांचया तटब्बरों दे आण ते बड़ा परसन होया। होर मिलन गिलन बाले वी आए सार्या ने अधुवाटे मुड़ आण दा कारन पुछया पर रामदास ने किसे नू कारन न दसया। एहो आख दासी निरंकार देच्छया न शामदास ने बाकी बचे हुए दो चार रुपए कार्च मोड देते। कारविच्छों किसे ने बुराना मनाया कि रुपए क्यों गुआ चे। फेरोंने कारदा हाल चाल पुछया ओधे पेच्छों कारदा सब कारज ठीक चालदा जार्या सी। सारा कामतंदा वेले सेरी हु आचे मुडाया पर फेरोंना नुए गल पोल पल आ गई। रामदास नुवी होड रजे में पैगई। कारदी छात ते मिट्टी पाई। कुझ लकडा वडले आंदियां और अपने पुत्तर नुँ नौकरी वास्ते पंजाब पेजिया। ते आप बकरियां पालन दे कामच रुज गया। उने शामदास नाल जो बितियों सुनो। जिस पिंट विच रामदास नुँ छाट गया सी, ओ तो पंज को दूर जाके शामदास बैठ गया ते अपने साथी नुडिकर लगा। दुपैर हो गई, ओने कमर कसा खोल के लक सिद्धा कीता ते रता सौन लया। ज तूरज भी रामदास थी उडिक करके ठक गया, बच्छों वल जाके लुक गया, पर शामदास विचारा उत्थी उडिक दा रिया। अखी रोज सोचया, की पता लंगी गया हुवे जद मैं सुत्ता प्यासां, जा की पता किसे ने बैल गड़ी बठा के कुझ पैंडा टपा छट्या हुई, है ते अन होनी गल, कि मैं इते सुत्ता प्या हुआ, ते राजांदा रामदास मेंनु वेखे न, हुण की करां, जे मुड जाके पिंडचों पता करां, ते खबरी उग्या लंग्या हुई, मते साधे विचकार विथे नीविना वाज जाई, कि असे मुड मिल न सकीए, चंगा आये हुँ, जो मैं तुर्पमा, राच पुछदा जावांगा, जे किसे नुँ पता हुए था, ए सोच के उतुर पया, जे थे ठेरिया से उथोदे चौंकीदार नु रामदास दा हुलिया दस के पुछिया, कि कोई ऐस तरां दा बुड़ा मिले ते मेरे प आस ले आओना, ए रात भी गई, पर रामदास ना आया, दुझे दिन शामदास नु यकीन हो गया, कि उग्ये लंग गया, सारे रालोका नु पुछदा पुछदा तुर्या गया, जद सहारन पुर पंच या ता उथे होर कई यात्री मिले, शामदास ने कई पंजाबी यात तुर्या गया, सहारन पुर तो शामदास नालिक साथी राल प्या, आदमी सी ते सिंध देश दा, पर कुझ कुझ पंजाबी बोल सकता सी, ए ते शामदास यात्रालाई कठे हो गय, सिंधी चेहरे मोहरे तो चंगा पर शजाबता सी, पर इक गल जीब सी के जित्थे भी को प कई प्रोहताने के रिया, पर सार्या तो जान बचांदे तुरे गय, तिरकाला तीक हर दवार पांच गय, गंगा माई दे दर्शन करके, उनाने आपने जीवन नो ता न कीता, जो शामदास नो खुशी होई उदा ठिकानाई की, जेडे दर्शना वास्ते छे मिहने पैंडा क कीता, ते कई प्रकार्दियां तकलीफां पोगियां, ओ दर्शना जे नसीब होई, रात पैच चुकी सी, ओ गंगा दे किनारी चादर विशाके सोंगए, दूजे दिन इना ने तड़के उठके हरकी पाडी ते इशनान कीता, पर शामदासे वेख के बड़ा अचर्ज होया, क्यों तो कुझ दूर इक बुढ़ा गंगा दा इशनान कर रहा सी, बुढ़े दे सिर्थोए जाबदा सी के रामदास है, पर ओधों लोकां दी बड़ी पीड सी, ते बुढ़े तक पंचना बड़ा अखा सी, शामदास ने इशनान करके कपड़े पाए ते किनारे ते पाल क परल लगा, पर यतन ने सफल गया, जा दिशनान करके वेले होए, एना ने इक तर अमशालाच डेरा कीता, रोटी खा चुके ता सिंदी ने अपनी जेव चाहत पाके रोला पना शुरू कर दिता, के हाए मेरी ता, रुपईया वाली वासनी किसे ने लुट लई, मैं गरीब कंगाल हो गया, मेरे पासी कोभी पैसा नी रिया, कुझ आदमी कठे हो गय, पर वासनी कितों लबणी सी, अफसोस कर दे होई, लोक आपो अपने रा पई, शाम दास दे मान चाया के सिंदी बड़ा चतर जापत है, एदे पास दे कोभी पैसा है यी ने सी, सगोईने मेरे पा पानी दा खर्च वी मैं दिन्दारिया, की पता है पर शैस परकार दी चला की केवल मैंनू तोखा देनली प्या करदा होई, ऐस ओचे शाम दास दे मान आई, पर उने मन बड़ा ताड़िया, समझाया की पता सची मुझी दिवासनी गवाची होई, ऐस शक्सने तीर थांते आके की चूठ बोलना सी, मैं आवें दोश लगा के पापा दा पागी बनता प्यामा, शाम दास ने बठेरा यतन कीता, पर शंका होर पक्की हुंदी गई, अखीरों ने ओदा सिंदी दा साथ ही छाड़ देता, ओस दिन शाम नू शाम दास ने कल्ले जाके कनखल दी यात्रा की दी, दो पैसे दे छोले ले बंदरा नू पाये ते मुड़ अपने टिकाने आके सौंग गया, दूजे दिन विसाखी दा इश्नान सी, ते शाम दास बड़े तड़के उठके हर्की पौड़ी पहुंच या, इश्नान कर दिया, उने फिर वेख्या कि राम दास वरगा एक बुड़ा को जग्य होके इश्नान कर रहे है, उस बुड़े ने सेरे एस्पासी किता ता शाम दास नो यकीन हो गया कि राम दास ही है, होर कोई नी, उन्हें अवाजा भी मारियां पर बुड़े नो पता ही कुझ ना लगा, शाम दास बड़ा हैरान कि राम दास ने बड़ी ओसे दिन रिखी केस पहंचया, एथे स्वर्ग आश्रम ते शेत्रां दे द्रिश्या वेख के उलश्मन चूले पहंचया ते उत्थों एक पार्टी दे नाल बदरी नारायन दे दर्शनानु तुर्प्या, एलाकार यासर टेरी विचे ते थे ठंड बड़ी पहंदी है, पर शाम दास भी जमू देश दावासी सी, ठंड दियोंने काई परवा ना कीती, एक महिने विच बदरी नारायन पहंच गया, पर एथे मंदर विच वेखके उनु फेरा चंबा लगा, मंदर दे मद विच चिते देवियां दी मूर्तियाने, उठे एक बुड़ा मता टेक रिया बुड़े ने सिरुचा कीता ते हैरान बुड़ा राम दास सी, शाम दास ने अग्ये खड़े आदमियां दे परे राम दास नु वेख्या, मंदर दे द्रवाजे विच खड़ो गया कि एथों लंगे गाते हुन मिली पमांगा, सारे आदमी मता टेक के चले गए, पर राम द संद्रों लब्याई ना, ऐस प्रकार तीरत यात्रा करके शाम दास पिछा मुड़िया, हैरान सी कि राम दास नु इन्नी वार देख्या मैं, पर उकदे मिले आ क्यो ना, कुछ दिन ता एसे ख्याल दे विच मुड़ गय, जद अद्दा पेंडा निबढ़ गया ते दुनिय आपया, जिते राम दास ओस पासवाड होया सी, ऐस देश थी हुन कायाई पल्टी होई सी, पिछले सारे थे काल सी, हुन सुकाल दा राज सी, फसला ले लहा रिया, लोकानु पुराणे दुखडे पुल गय, एक दिन ओहु पिंड आ गया, जेस विच पानी दा कुट पीन ल आओ, शाम दास दी मर्जी तुरे जान दी सी, पर छोटी कुडी ने अगाना जान देता, बुड्डे शाम दास नुखिच दी अपने कर ले गई, जिते ओधी दादी ते प्राबैठे होय सी, मुन्डे ने आख्या, आओ बाबाजी, रात साड़े पास ठेरो, तो के थी शाम दास हैरान होके अंदर चला गया, ओधे मान आया, जो राम दास दा एसकर हों पता लवा, शाइदे नो लोका नू कुझे खबर होये, बुड्डी माई ने उनू गरम पाणी हाथमू तो ओणनो देता, ते फेर रोह दी खीर दा चन्ना पार ले आई, शाम दास ने ओध ता नवाद कीता, ते ओधू एसले उपमा देती के ओ यातरियां दी सेवा टैल कर रहे ने, माई ने उत्थर दता, वीरा, असी ता परदेसियां दे दाहा सां, सानु एक परदेसी ने जीवन जुकती दसी, असी अपने को कर्मा दे करके रबनू पुले बैठे सां, ताहीं ते सजा देतार ते मरन मरांद हो गए सां, पिछले से आले असी सारे बिमार पैगए, ते खान नू साडे कर एक फक्का वीना रिया, असी एमें विलू विलू कर दे मर जाना सी, पराकाल पुर्खने मेर करके, साडी मदद लई एक बिर्द सरीर पेजया, उत्वाडी ही उमर दासी, ओ साडे कर पाणी दी कुट मंगन आया, ते साडी तरस योग दशा वे क्या थे ठैर प्या, ओनी साडे आन दाने दा परबंद कीता, साडी सेवा कीती, साडी ग्याणे पैपोहें भी मुडा देती, तेक बौल दां दी जोडी सानू लैकी देग्या, एदी गल विच् माई दिनू आखन लगी, पतानी ओ आदमी सी के रबने कोई देवता का लिया सी, ओने साडे पर जो दया कीती, मेहर कीती, जान देया अपना नाम भी ना दास गया, असी ओस नामी हिन हस्ती नू असी सा पई देन देया, मैनू हुणवी चेतेया, मैं खुणजे पई मात नू पैड़ी अवस्ता वेक के अपना बुच का एस था खोल के रख देता, छोटी कुडी बोली, नई बेबे, पहला बुच का उने ऐस मंजे रख्या सी, फेर चुक के संदूक ते, ओस सारे टबर ने राम दास दी कतनी और करनी दी चर्चा श्रू कर देती, एथे सुता, एथे पाणी पिता, एथे दरवाजे बैठा आद, रात वेले ओसकार दा मालक भी खिती तो वेला होके आगया, त्योने भी शाम दास दे सन मुख राम दास दी नेकी दिवार का छेडी, आख्या, जे कदियो नेक आदमी नाँदा, असी ते पापां दा फल पोग दे होई मर जाना करे, असी डंगरा वांग जीवन पैजी अंदे सा, उने सानू आदमी बनाया, ओस रात, कारवेच सुत्ते पैई, शाम दास नू नींदर ना पैई, उन मुढ मुढ, शाले हो अंदासी, राम दास दी तीरत यात्रार अबने परवान कर लई है, मेरी ते पतानी केड़ लेख पर राम जी ने आप उनू तीर था दे दर्शन करवाई ते अथे सिवा करवाई, दूजे दिन स्वेरे शाम दास ओस पेंड तो विदा होया, पर तोरन तो पहला ओस करवालया ने चार रूटियां, एक टेली गुर्दियों दे पल्ले बनिया, एक साल तो कुछ दिन वद ल जवाब दवे, शाम दास नू येकीन हो गया है कि मुंडा पिछो खराबी करदा रहा है, मुंडा गु तेज पारा करके बोल्या, जे मेरे तेतबार नहीं सी, ते आप रहन दे न, कम करदे, करदा सारा रुपईया हूंज केते तीर धान तोर गया, हुण मेरे नाल तकरार कर दाप्या, शाम दास ने नराज होके मुंडे दे चपेड कड मारी, ते अग्गो मुंडे ने वी प्योधी दाडी नू हाथ जा पाया, चीक चे हाडा प्या पर लोका ने आके प्योपत्तर नू छड़वा देता, दूजे दिन स्वेरे शाम दास अपणी मित्तर राम दास द रब दा शुकर है मैं यात्रा काराया, प्रा राम दास दे राजी विछड गया, मैं सुनिया और आजी बाजी कारप पड़ गया, आजी मुड आया सी, असी ते ओ तो बड़े उदास हो गय सा, उने बड़ा चे और आ देता, मुंडे केहन बापु बिन रोणक नहीं, शुकर करतार ने उनु वापस पेश दिता सु, तीरत यात्रा ते नहीं पूरी हुई, पर राम जी बक्षन हार ने आपे मेहर करनगे, पर में आजकल मुंडेया दा पईया बुड आ, कम कुझ नी करदा, पर फिर भी ओदासानू सौ सुख्या ना, जदो दा काराया, साटे कारनू ते चान चड़िया हुई है, शामदास ते आखन पर बुड़ी ने पतीनों अंद्रो बुलाया, जद बाहर आया तो दी एन मैंनों हो शकल जड़ी हर्तवार, ते बदरी नारायन शामदास ने वेखी, मिलक के बड़े पर सन होय, सुख सांद पुच्छी, शामदास आखन ल जावी, परेनी पता, जो अकाल पुर्ख ने परवान भी, रामदास ने गल टोक देया, शुक रेन रंकार ता, जै गंगा माही दी, शामदास ने आख्या, मिरा स्रीर ता तीर थां ते गया, पर असली तीरत यात्रा आता, आतमा दी जड़ी तूं की तीया न, रामदास गलां रब जाने मित्रा, तू बड़ा पागा वालाएं, शामदास पुच्छान लगा, आपनी वापसी ते, मैं ओसकार ठैरासा, जित्ते तू पाणी पीन गया सी, रामदास रबग की आखन लगा, मित्रा, रब दियां गलां रब दे हवाले करना, आ अंदर बै, तैन या उसकार वालें दा शुकर बिरतांत रामदास नुना सुनाया, पर अपने मन चो समझ गया के, मन मंदर तन वेस कलंदर कट ही तीरत नावा, ती तीरत नावा, जे तिस पावा, विन पाणे के नाए, विन पाणी के नाए